हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं POWER FINANCE CORPORATION लिमिटेड की। तो यहाँ आप थंबनेल पे भी देख रहे होगे, 11 दिन पहले ये वीडियो बनाया था, थंबनेल पे भी मेंशन किया था 400 प्लस टारगेट जाएंगे। आज अपने टारगेट अचीव होते हुए दिखे हैं और पूरे मैच करते हुए नजर आए हैं। क्विकली इसके भी एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे pfc में आज जो बुलिश मोमेंटम था अच्छा खासा निकला स्टॉक, और स्टॉक ने 424 का हाई भी बनाया है। कुछ लेवल्स बताऊंगा, नोट कर लीजिएगा, आने वाले दिनों का मोमेंटम रहेगा वैसा ही। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे कि जो स्टॉक चला है, आज न्यूज़ भी थी यहाँ पे, pfc set 7.69% coupon for 15 year bonds banker. Just because of this stock में आज एक सडन मोमेंटम देखने को मिला है। और यहाँ पे आप देखेंगे जो कूपन हैगा 7.69% का, वो हाँ, coupon on its bonds maturing in 15 years. तो 3 बैंकर्स सेड ऑन वेडनेसडे। तो the state and company accepted bid worth 33.35 billion rupees. Etihad invited bidder earlier in the day for this issue. तो just because of this news यहाँ पे आप देखेंगे मोमेंटम बहुत भयंकर चलते हुए देखने को मिला है अपन को। और यहाँ पे आप देखेंगे, आ, इशूअर में आईआरएफसी का भी नाम हैगा, तो आईआरएफसी भी आज थोड़ा इसी वजह से अपन को बुलिश देखने को मिला हैगा। अब यहाँ पे आपको कुछ लेवल्स बताऊंगा, वो नोट कर लीजिएगा। तो यहाँ आप देख रहे होंगे कि स्टॉक में जो आज सेलिंग देखने को मिली है अपन को, वो यहाँ पे थी 424 के आसपास, बिकॉज 425 एक साइकोलॉजिकल लेवल नियर बाय ही है इसीलिए। और जो बायर्स अपन को देखने को मिले हैं वो 390 के आसपास थे, तो 400 का एक साइकोलॉजिकल लेवल सस्टेन हुआ। उसके बाद 425 एग्जैक्ट साइकोलॉजिकल लेवल के पास ही अपन को जाते हुए वहाँ पे एक मोमेंटम रुक सा गया था, क्योंकि वहाँ साइकोलॉजिकल लेवल था। तो कल अगर सारी चीज़ें सही रहती हैं, स्टॉक फिर से बुलिश मोमेंटम दिखाता है, तो अपना जो पहला टारगेट जाएगा यहाँ से वो रहेगा 450 का। 450 बिकॉज एक साइकोलॉजिकल लेवल है, और उसी दौरान आप देखेंगे 421, 4 से यहाँ से अपना मोमेंटम बनेगा आगे की दिशा में। इसके पहले एक छोटा सा हर्डल ज़रूर रहेगा जो कि आज है 425 का, यहीं पर ही, तो वो आप देख लीजिएगा। बाकी स्टॉक ऊपर की दिशा में 450 एंड देन अपना टारगेट रहेगा इसके बाद 475। दो टारगेट अपने ये हैंगे ऊपर की दिशा में। सपोर्ट की बात करें कि अगर स्टॉक यहाँ से फॉल दिखाता है तो पहला सपोर्ट यहाँ से अपना देखने को मिलेगा 410 के आसपास, 410 के अराउंड। 410 के बाद अपना जो नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा इसी दिशा में ट्रेंड लाइन के ऊपर रहेगा यहाँ पे, या फिर आप कह सकते हैं 400, बिकॉज वो एक साइकोलॉजिकल लेवल है 400, और फिर ट्रेंड लाइन के ऊपर 396। तो ये तीन सपोर्ट रहेंगे अपने, पहला ये रहेगा, दूसरा ये वाला और तीसरा ट्रेंड लाइन के पास। ये तीन सपोर्ट हो गए ऊपर के लिए भी अपने ये दो टारगेट हैं। तो होपफुली यहाँ सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी, क्या मोमेंटम रहने वाला है, स्टॉक कैसा चलने वाला है। नतीजे इसके अच्छे ही रहे थे, कोई कमी नहीं है pfc में। यहाँ पे आप देखेंगे अर्निंग्स भी सही निकल के आई थी एंड रेवेन्यू भी, दोनों ही अच्छे थे। रेवेन्यू 11.92 बिलियन की बढ़त पे था और वहीं पे अर्निंग की बात करें तो 1.76 बिलियन रुपीज़ की बढ़त पे था। तो ये सारी चीज़ें सही रही हैं। डिविडेंड भी कंपनी ने 4.50 रुपीज़ का निकाल दिया है। तो कंपनी अच्छी चल रही है बुलिश मोमेंटम के साथ, और जल्दी जल्द अगर यही मोमेंटम रहा, निफ्टी भी स्टेबल बना रहा, तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे इसी दिसंबर के ही महीने में आपको 500 तक के टारगेट भी इजीली देखने को मिल सकते हैं pfc में। तो होपफुली यहाँ सारी चीज़ें क्लियर होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.